कोरोना वाइरस को लेकर संबल जिले में भी अलट है सास्ती भीभाग को भेजी गई सूची के अनुसार पांच लोग सामने आए हैं जो संबल जिले के हैं और हाल ही में चाइना से लोटे हैं फिलाल इन सबी लोगों की जाज के साथ निगरानी रखी जा रही है चाइना में इन दोनों कोरोना वाइरस फैलने से सेक्रों की तदाद में लोगों की मौत हो चुकी है और काफी लोग इसकी संपर्ख में आने से संक्रामिक थे हैं वही चाइना में कोरोना वाइरस फैलने से भारत सरकार ने देश में अलट जारी कर दिया है और चाइने से भारत आने वाले हर एक व्यक्ति की निकरानी रखी जा रही है स्वास्ति विभाग को मिली जानकारी के अनुसार संबल जीले के पांच लोग है जो चाइने से भारत लोटे हैं जिनकी जाच की जा रही है जाच के अधार पर देखा जा रहा है कि इन सभी लोगों में कोरोना वायरस के लक्षण तो दिखाई नहीं दे रहे हैं फिलाल स्वास्ति विभाग के अनुसार अभी तक किसी में कोरोना वायरस जीसे कोई भी लक्षण नहीं मिला है एतियात के तोर पर इन सभी लोगों के न पॉजिटिव नहीं मिला है हाला कि एतियात के तोर पर इनसे भी लोगों की निग्रानी रखी जा रही है और जिला स्पताल में आइसोलेशन बार्ड बनाया गया है जहां संक्रामिक रोगों से ग्रस्त रोग्यों को रखा जा सके और नोवारस का प्रबोब चैना में जादा ह जाना जैसा आप लोग जान चैना से आने वादी वादी निग्रानी नटी जा रहे हैं और वहीं से पेशेंट को ट्रेस की जा रहा है उनके नाम बता लेकर संबंदे इले के CMO को सुचना भी रहती है अगर उन्हें सिंटम्स है तो उनका इलाज उस्तरी बीजिया जाता है वरना 14 दिन तर उनको निग्रानी घरख खा जाता है अच्छे संब्द देले कितने लोग आये हैं चाइन से पता चलाए के पांच लोग चाइना से आलिकि रहे हैं इनकी सुचना CMO के देगी है और उनके नाम पते देले का रातमन उनकी निग्रानी घरख जाता है तो क्या वह जो 5 ओर बना तो क्या उनके वारे में क्या कुछ जैनकर मिली हैं, कवह लोग कहाँद हैib और क्या इन जी दिया रहा है अज है तो व्हयाँ पर है है ठीज तर्फल में आई शिलाक इसन नाच बहाँ एक पर खोर ढथए किने बिटका हैं तो कॉरण वाइरस के लिए क्या-क्या एहतियाद बरत्था चाहिए उसके नियत खुला जांगे दिए प्रिशाय के सिंटम्स नॉर्मल जो अपर रेस्पुरेटिव ट्रेट इंफ्रेक्शन के वाइरस के होते हैं जो पाम होगे रहा निसला खांसी बुखार और सांसी एने के तकलीफ मुख्यत रही सिंटम्स हैं ऐसे कि इसको संदिन बानते रों उसकी जाच कराई जाती है और उ कि इसे बारे में आप समुझ जाने के लेंचानी हैं आप बता सुरते हैं हाँ प्रोनमाइरस से जो लक्षण पैदा होते हैं वो फ्लू जैसे लक्षण होते हैं और इस से में चीन में काफी इसका संक्रमण है और बारस सरकार की तरफ से लगातार इसके बारे में निर्देश दिये जा रहे हैं डॉक्टर्स को भी और आम जंता को भी हम निर्देश हम बताएंगे इसके बारे में और इसमें यह कि कोरणा वाइरस में जो लक्षण होते हैं संक्रमण में वो फ्लू जैसे होते हैं तो जो भी व् एरपोर्ट पे उनकी स्क्रीनिंग हो जा रहे है और उसके बाद जैसे वो अपने सम्बंदित जिले में जा रहे हैं तो उनको 14 दिन तक उनको आइसोलेशन में रखना होता है और अगर उनमें कोई संक्रमन के निशान पाये जाते हैं जैसे कफ, कोल्ड या सास लेने में दिकक तो फिर उनकी टेसिंग की जाती है और वैसे उनको पूरा 28 दिन तक अंडर उब्जावेशन रखा जाएगा और घर में भी जैसे वो रहते हैं तो उनको अलग कमरे में रखा जाएगा और वो अपना एक त्री लेर्ड मास्क पहनेंगे गर के लोगों से भी कम से कम संपर्क और इसमें आमजंता को यह बताना है कि यसे कोई यंदर संपर्क में आता है तो उससे कम से कम बाटचीत करते में एक हात से जादा की दूरी बनात के रखें जादा की दूरी बना जाकी रखें तो समबब हो सके तो 7 Plus और परसनल हाईजीन पर जो वहां से चाइना से लोग लोटे हैं वो भी अपनी ध्यान दें और घर के व्यक्ति भी तो उसमें यह है कि जैसे आप किसी व्यक्ति से हाथ मिलाते हैं तो उसके बाद आप हाथ दोएं और खासते छीकते समय रुमाल का प्रियोप करें उसके जो इस तरह से चाइना से व्यक्ति लोटे हैं 15 जन्वरी के बाद से तो उनको जो है घर में ही observation पे रखा जाएगा और स्वास्त विबाद की टीमें उनका डेली observation करेंगी संबल के कितने लोग हैं यह चाइना याता से लोटे हैं फिलाल तो हमारे पास भाहरा सरकार द्वार क्यों की लिस्ट वे तो